श्री सीताराम सरकार की जय। श्री हनुमान जी महाराज की जय। श्री गौरी शंकर भगवान की जय। श्री अयोध्या धाम की जय। श्री सरयू महारानी जी की जय। सब संतन की जय, सब भक्तन की जय। जय जय श्री सीताराम। बड़े भाग पाइय सतसंगा, बिनहि प्रयास होत भव भंगा। बड़े भाग्य से सत्संग मिलता है। और और उससे भी बड़ा भाग्य है, ये है कि हमें नर शरीर मिला है, मानव देह मिली है। सत्संग स्वयं ही जीव के समस्त पाप को, ताप को, संताप को, मन में जितने कलेश होते हैं, जितने विकार होते हैं, उन सभी को शांत करके जीव को सुख प्रदान करता है। समय अवश्य लगता है, लेकिन ये होता अवश्य है। सत्य का संग बस इतना ही है, राम। और असत्य असत्य का संग बहुत बड़ा है। ये संपूर्ण संसार, गो गोचर जह लगी मन जाई, सो सब माया जाने भाई। ये संपूर्ण संसार जहाँ तक मन जाता है, जहाँ तक इंद्रियाँ जाती है, सब का सब असत्य है। अनेक जन्मों के अभ्यास से हम इस स्वप्नवत संसार को ही सत्य मानने लगे। हमारी दृष्टि में, हमारे अनुभव में यही सत्य हमें प्रतीत होने लगा। और जब नाम के बारे में सुना, नाम को जाना, तो मन में ये बात आने लगी कि छोटा सा नाम इस संपूर्ण संसार से बड़ा कैसे हो सकता है? ये छोटा सा नाम इस संपूर्ण संसार के भ्रम को कैसे समाप्त कर सकता है? देखिए, सूर्य है, सूर्य देखने में छोटा सा दिखता है, लेकिन उसका प्रभाव तीन लोगों को प्रकाश प्रदान करता है। उसका प्रभाव कितना बड़ा है। उसी प्रकार ये सत्य है। राम नाम सत्य का आकार बड़ा नहीं होता, सत्य का प्रभाव बड़ा होता है। ये सत्य का आकार बड़ा हो जाए तो सत्य को कोई ग्रहण ही ना कर सके, इसके प्रभाव को कोई समझ नहीं सकता। ये सदैव रहने वाला होता है और अनंत होता है। और ये होता कैसे है? राम राम करते करते, नाम जप करते करते, धीरे धीरे हमारी जीवात्मा में राम नाम का प्रवेश हो जाता है।
बचन कर्म मन मोरी गति, भजन कर ही निष्काम। जब इस पद्धति से नाम जप होने लगता है तो तिनके हृदय कमल महु करूँ सदा विश्राम। तो वह जो हमारी जीवात्मा है उसमें राम नाम का प्रवेश हो जाता है और नाम का प्रवेश होते ही वो जीवात्मा जागृति में आ जाती है। और जागने पर जागने पर स्वप्न कैसा दिखता है? जो हम स्वप्न देख रहे हैं और उस समय हमें कोई जगह दे तो कैसा लगता है? अरे हम तो स्वप्न देख रहे थे, ये तो कुछ था ही नहीं, ये तो मिथ्या था, हम तो बिना बात के ही डर रहे थे, भयभीत हो रहे थे, हैं, कलेश पा रहे थे, दुख पा रहे थे, ये तो कुछ था ही नहीं, ये तो भ्रम था, ये तो मिथ्या थी। बस यही बात, यही बात जो है नाम समझा देता है। जो सपने सिर काटे कोई, जागे बिना न दूरी दुख होई। स्वप्न में किसी ने तुम्हारा सर काट दिया, बड़ा दुख दुख हो रहा है, तड़प रहे हैं, रो रहे हैं, विलाप कर रहे हैं, हाय मर गए, इतना रक्त बह रहा है, कैसे ठीक हो गए, कैसे तुम्हारी रक्षा होगी, कैसे बचोगे इस दुख से? जागे बिना न दूर दुख होई, जाग जाओ, बस तुम जाग जाओ, वो जितना दुख है, कलेश है, संताप है, सब मिट जाएगा। लगेगा अरे ये तो कुछ था ही नहीं। लेकिन हमने कह दिया, आपने सुन लिया, समझ में आ गया क्या? नहीं, ये सुनकर के समझ में आने वाली चीज नहीं है। ये कोई जड़ी बूटी थोड़ी है खिला दी, कोई भभूत थोड़ी है माथे पे लगा दी, कोई मंत्र थोड़ी है ले जाके बस कानों फूक दिया, नहीं, वो नहीं है। इसे करना पड़ता है। ये वो धन है जो खुद कमाना पड़ता है, ये अपनी पूंजी है, ये अपनी जीवात्मा की पूंजी है, इसे खुद करना पड़ता है। हम रसगुल्ला खाएं, लड्डू खाएं, वो जिसी ने किसी ने नहीं खाया उसको हम कितना भी कह लें ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ना तो हम ठीक से कह पाएंगे, ना तो वो ठीक से समझ पाएगा। तो मार्ग क्या है? मार्ग यही है कि वो उसको खुद खाए, उसको खुद सेवन करे, तब वो समझेगा हाँ ये ऐसा है। उसी प्रकार ये नाम है। हम कितना कह लें हाँ ठीक है, ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा प्रभाव होता है, ऐसे जागृति होती है, नहीं समझ पाओगे। जब तक खुद नहीं करोगे ना तब तक समझ में नहीं आने वाला। और केवल राम नाम करने से, केवल नाम जप करने से ही इसका प्रभाव ऐसा होता है। उसी लिए कहा गया है कि बिना ही प्रयास होत भव भंगा, बिना प्रयास के ये संसार समुद्र सूख जाता है, मनुष्य भव सागर से तर जाता है, बिना ही प्रयास होत भवभंगा। क्यों? क्योंकि जीवा चलाने में कोई श्रम नहीं लगता, जीवा चलाने में, राम राम करने में कोई परिश्रम लगता है क्या? कोई परिश्रम नहीं। इसलिए कहा गया बिना ही प्रयास, बिना किसी प्रयास के।
और किसी साधन में जाएँगे, तीर्थों में जाएँगे, चार पैसे खर्च होंगे, मेहनत लगेगी, है ना, शरीर को कष्ट होगा, यहाँ गए वहाँ गए, कष्ट होगा नहीं होगा। कहीं धन ज़्यादा गए होटल में, कितने का होटल है? पंद्रह सौ रुपये का। हम तो ये सोच के आए थे पाँच सौ छः सौ मिल जाएगा। अब मन को कष्ट होने लगा, शरीर को कष्ट होने लगा। ठंडी का मौसम है, चले गए सरयू जी के किनारे, अब नहाए कैसे, स्नान कैसे करें? जहाँ भाव की बात है वहाँ भाव से पहले भय आ गया, कैसे स्नान करें, भयभीत हो गए, ठंड लगेगी। ये ऐसे काम नहीं होता। सबका सार नाम, बिना ही प्रयास होत भवभंगा। केवल नाम से काम, कुछ और करने कराने की आवश्यकता ही नहीं है। आप लोग नए नए वीडियो खोजते हैं, नई नई चीज़ें देखते हैं, नए नए पुस्तक पढ़ने के लिए होते हैं, इसका ये पढ़ लें, ये पढ़ लें। ज्ञान तो पुस्तकों में भरा पड़ा है, लेकिन सब ज्ञान आपके काम का नहीं है। सब ज्ञान आपके काम का है क्या? नहीं। जिस तरह आपको कोई रोग है, कोई बीमारी है और आपको दवा की आवश्यकता है, आपको दवा की आवश्यकता है, आप गए मेडिकल पे, मेडिकल पे गए और आपने कहा कि मुझे ये ये बीमारी है और दवा दे दीजिए, तो वो क्या आपको मेडिकल की सारी दवाएँ दे देगा क्या? क्या सारी दवाएँ आपके काम की हैं? सारी दवाएँ तो आपके काम की नहीं है ना। जो आपको बीमारी है उसी की वो आपको दवा देगा। उसी प्रकार ग्रंथों में ज्ञान भरा पड़ा है, बहुत है, ज्ञान अनंत है, लेकिन सब ज्ञान आपके काम का नहीं है। क्यों सबके पीछे भागते हो? क्यों सबके पीछे पड़े रहते हो हाथ धो के? सब तुम्हारे काम का नहीं है। जिस तरह मेडिकल की हर दवा तुम्हारे काम की नहीं है, जितने में तुम्हारा काम हो जाए ना, बस वो ले लो। उसी प्रकार ज्ञान अनंत है। वाणी है अनेक चित्त कहाँ कहाँ दीजिए, है? वेदन का पालन पुराणन को अंत कहो, कहीं अंत नहीं है। तो जितने में तुम्हारा काम हो जाए ना, वो काम कर लो, उसे ग्रहण कर लो। काम कितने में हो जाएगा? काम बस इतने में ही हो जाएगा कि राम राम कर लो। इतना समझ में आ गया ना कि राम राम करना है, बस इतने में ही काम हो जाएगा। दूसरी वस्तु की आवश्यकता ही नहीं है और किसी ज्ञान की आवश्यकता ही नहीं है। तुम्हें कुछ और पढ़ने की, तुम्हें कुछ और जानने की, कुछ और सोचने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। ये स्वयं ही सब कुछ कर देगा, बिना ही प्रयास होत भवंग। तुम्हें को, कोई प्रयास करने की ही आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये पढ़ लें, ये पढ़ लें, ये सुन लें, ये सुन लें, ये समझ लें, कोई प्रयास की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, बिना ही प्रयास।
और ये होगा कैसे? जब धीरे धीरे नाम में लग जाओगे, नाम जप करने लगोगे, नाम को ही एकमात्र आधार मान लोगे, एक भरोसो, एक बल, एक आस विश्वास, नहीं कुछ पढ़ना है, नहीं कुछ सुनना है, नहीं कुछ समझना है, तो धीरे धीरे ये नाम ना, ये राम नाम तुमको धीरे धीरे जागृति में ले जाएगा। धीरे धीरे तुम्हें जागृति मिल जाएगा। लेकिन धीरे धीरे जागृति की ओर तो ले जाएगा, लेकिन तुम्हारा जो दुख है, कलेश है, चिंता है, शोक है, भय है, विषाद है, ये सब इस प्रारंभ से ही नष्ट करना शुरू कर देगा। लेकिन कब? जब अनन्य होके चलोगे। जब अनन्य होके चलोगे तब। जब ये राम नाम तुम्हारे पास आ जाएगा ना, शुद्ध विशुद्ध स्वरूप से, है ना, ये राम नाम तुम्हारे पास आ जाएगा, तुम ग्रहण कर लोगे अनन्य स्वरूप से, अनन्य शरण शरण में चले जाओगे नाम का, तो संसार के शोक भय ये सब तुम्हें त्रस्त नहीं कर सकेंगे, कोई भी शोक, क्योंकि अब तुमने राम नाम पकड़ लिया है ना, अब तुमने सत्य को पकड़ लिया है और जिस प्रकार से पकड़ना चाहिए उस प्रकार से पकड़ लिया है, तो फिर अब तुम पर असत्य का प्रभाव कुछ नहीं होगा। असत्य क्या है? गो गोचर जह लगी मन जाई, सो, सो, सो सब माया जाने भाई, है ना। सता हरि भजन जगत सब सपना, ये संसार सत्य है। तो संसार का प्रभाव तुम्हारे ऊपर नहीं होगा, क्योंकि अब तुमने सत्य को पकड़ लिया है। क्योंकि जहां प्रकाश होता है वहां अंधकार का प्रभाव नहीं होता। मानस जी में जब भरत जी चित्रकूट की ओर चले हैं तो देवराज इंद्र ने माता सरस्वती के पास गए और माता सरस्वती से कहा कि भरत जी बड़े प्रेमी हैं और राम जी तो बड़े भावुक हैं, तो भरत जी यदि प्रेम से आग्रह करेंगे तो राम जी अवश्य ही अयोध्या लौट आएंगे। तो आप ऐसा करो, जैसे आपने मंथरा की बुद्धि फेर दी वैसी भरत जी की बुद्धि फेर दो। भरत जी राम जी से कहें नहीं या भरत जी जाएं ही नहीं। तो वहां पे माता सरस्वती क्या कहती हैं इंद्र से? भरत हृदय सिय राम निवासु, तह के तिमिर जह रहनि प्रकाशु। भरत जी के हृदय में श्री सीताराम जी का निवास है। जहां सूर्य रहता है वहां अंधकार नहीं हो सकता। इंद्र, सहस्त्रों आंखें होते हुए भी तुम्हें दिखाई नहीं देता। मैं तुम्हें अभी भी समझा रही हूं, भरत के साथ कोई भी कुचाल मत करो। भरत जी के साथ कुचाल करने में तुम्हारा हित नहीं है, तुम्हारा नाश हो जाएगा।
मायापति सेवक सन माया, करहित उलटी परई सुर राया। मायापति के सेवक से माया तुम्हारे हित में नहीं होगी, ये तुम्हारे लिए उल्टा पड़ जाएगी, ये उल्टा तुम्हारा ही नाश कर देगी। जो अपराध भगत कर करही राम रोष पावक सो जरही, तुम्हारा नाश हो जाएगा। ये राम नाम इतना सरल है कि इसकी सरलता ही इसकी कठिनता हो गई है। कोई स्वीकार ही नहीं करना चाहता। वो यही सोचता है कि जब तक पेड़ से उल्टे लटक के तपस्या नहीं करेंगे तब तक काम नहीं बनेगा, जब तक यम नियम आसन प्राणायाम नहीं करेंगे तब तक काम नहीं बनेगा। इसकी सरलता ही इसकी कठिनता हो गई है। पार्वती जी को जब राम जी पर संदेह था तो उन्होंने शंकर जी से कहा कि आप हमें राम जी की कथा सुनाइए। शंकर जी ने संपूर्ण रामचरित माता को सुनाया। तो संपूर्ण चरित्र सुनने के बाद क्या हुआ? भई रघुपति पद प्रीति प्रतीति, प्रेम विश्वास हो गया। और जब प्रेम हो गया, विश्वास हो गया, तो बिनु विश्वास भक्ति नहीं, भक्ति जागृत हो गई, भक्ति जागृत होगी ना। भई रघुपति पद प्रीति प्रतीति, सत्य का बोध हो गया। तो हुआ क्या कि दारुण असंभावना बीती। अब जो असंभावनाएँ हैं, ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, भूखे ना मर जाए, इस समय से भोजन ना मिले, कहीं अकाल मृत्यु ना हो जाए, दुख ना हो जाए, कलेश ना हो जाए, संताप ना हो जाए, हमारे जीवन का क्या होगा, मुक्ति होगी नहीं होगी, किस साधन में जाए, किस साधन में नहीं जाए, नाम से काम होगा, ये जितनी असंभावनाएँ हैं, ये होगा, ये होगा, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, ये सब समाप्त हो गई। कब? जब भई रघुपति पद प्रीति प्रतीति, जब राम जी के चरणों में प्रेम और विश्वास हो गया। और प्रेम विश्वास कैसे हुआ? भगवान की कथा से। भगवान की जब कथा सुनी, राम जी का चरित्र सुना, और राम जी का चरित्र सुन के क्या किया? सहस नाम सम सुनि शिव बानी, जप जिए पिय संग भवानी। नाम को स्वीकार कर लिया, नाम को स्वीकार कर लिया अनन्य भाव से, नामाश्रित हो गई। तो हमें यही यही गलती हमसे हमेशा हो जाती है, यही जो दोष है, यही बार बार हमसे हो जाता है। सत्संग सुनते हैं, अच्छी बातें सुनते हैं, सुन के अच्छा लगता है, हाँ आज बहुत अच्छा सुना, आज तो मज़ा ही आ गया, आज के बाद आज का कहना ही क्या, बस इसी बात की कमी थी, बस यही, इसी का तो इंतजार था, अब अच्छा है, अब बढ़िया है। और कुछ दिन बाद, दो दिन में, तीन दिन में सब ठंडा। क्यों? क्योंकि जो मूल है ना, वो अभी तक हमने पकड़ा नहीं है। जो सबका सार है वो अभी तक हमने पकड़ा नहीं है।
और जब तक सार नहीं पकड़ा, तब तक कुछ भी पकड़ने में नहीं आने का। तब तक बस यही लगेगा हाँ यही चाहिए था, हाँ यही मिल गया। और सार नहीं पकड़ेंगे तो काम नहीं होगा। और सबका सार है नाम। ये संसार, ये विश्व रूप भले ही राम जी का दुष्ट और दुख रूप है। एक दुष्ट अतिशय दुख रूपा, या वस जीव पराभव कूपा। ये भले ही राम जी का दुष्ट और दुख रूप है, उनकी कल्पना है, लेकिन राम जी हमारे दुष्ट और दुख रूप थोड़ी हैं। सुख स्वरूप रघुवंश मणि मंगल मूल निधान, वो तो मंगल के मूल है, मंगल भवन है। सुसुख धाम राम अस नामा, अखिल लोक दायक विश्राम। वो तो सुख के धाम है, वो सबको विश्राम देने वाले हैं। तो तुम उनकी शरण में जाओ, उनका स्मरण करो, उनके नाम का जप करो। और कैसे? अनन्य आश्रय। तुम ये मत देखो तुम में दोष है, तुम में पाप है, तुम्हारा व्यवहार अच्छा नहीं है, तुम्हारा विचार अच्छा नहीं है, तुम्हारा आहार अच्छा नहीं है, ये सब कुछ मत सोचो तुम। मन शुद्ध नहीं हो रहा, पवित्र नहीं हो रहा, मन के विकार नहीं जा रहे, मन से कोई विकार नहीं जा रहे हैं, बार बार काम क्रोध का आवेश है, तुम्हें ये सब सोचने की आवश्यकता ही नहीं है। ये तो उनका काम है ना। सन्मुख होई जीव मोही जभी, जन्म कोटि अगनासी तभी। वो कह रहे हैं कि पाप का नाश मैं करूंगा, तुझे पवित्र मैं करूंगा, तुझे शुद्ध मैं करूंगा। ये तो वो करेंगे ना, हमें क्या करना है? अनन्यास चिंतन तो माम, बस अनन्य रूप से उनका चिंतन, उनकी अनन्य शरणागति, एक भरोसो, एक बल, एक आस विश्वास। मन कहीं जा रहा है जाने दो, शुद्ध नहीं हो रहा ना हो, जो उनकी आज्ञा है उनकी आज्ञा में रहो। सुन मन धर सब तजी बुझ मही, दे धरे करिए फल भाई, भजिए राम सब काज भाई। उनका नाम, उनका आश्रय, एकमात्र उनके बल। बस यही हमें करना है, इसी की आवश्यकता है। बस इतना हो गया ना, फिर किसी की आवश्यकता नहीं है। और इतना नहीं हुआ तो सारे संसार को ग्रहण कर लो, सारे संसार को स्वीकार कर लो, सारे ग्रंथ पुराण वेद उपनिषद सबको स्वीकार कर लो, सबको पढ़ के कंठस्थ कर लो, कोई भी तुम्हारे काम नहीं आने वाला। ये हो गया तो सब हो गया, और ये नहीं हुआ तो सब कुछ होने के बाद भी कुछ भी नहीं हुआ। और आज के लिए यहीं विश्राम देते हैं। जय जय श्री सीताराम।